आप सभी की परीक्षा में जैसा क्वेश्चन पेपर आएगा सेम टू सेम मैंने भी वैसे ही क्वेश्चन पेपर तैयार किया है। नई शिक्षा नीति पे आधारित है और आगामी परीक्षा के लिए पूरी तरह हेल्पफुल है। तो इस वीडियो में यानी इस मॉडल क्वेश्चन पेपर में अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय तीन प्रकार के प्रश्न इंक्लूडेड हैं जो कि आपकी परीक्षा के लिए पूरी तरह हेल्पफुल है। अगर आप ये वीडियो लास्ट तक देखते हैं तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी, क्योंकि ये एक जो क्वेश्चन पेपर है, जो मॉडल पेपर है हमने तैयार किया है, ये बहुत ही हार्ड वर्क करके और एक एक क्वेश्चन छांट के और आपकी आगामी परीक्षा में जो क्वेश्चन पूछे जाने के हाई चांस हैं वो इस वीडियो के अंतर्गत रखे हैं। अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो आपको काफ़ी मदद मिलेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और कौन-कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में सबसे ज़्यादा पूछे जाने के चांस हैं वो हम आपको बताएंगे। पूरा का पूरा मॉडल पेपर हमने यहाँ पर तैयार किया है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल success2u पर। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करने वाले हैं जो हमारे BA 1st year के छात्र जिनको आने वाले दिनों में सेकेंड सेमेस्टर की परीक्षा देनी है, उनके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है अगर उनका सब्जेक्ट Education यानी कि शिक्षा शास्त्र है तो। आप सभी को मालूम है कि शिक्षा शास्त्र का जो पेपर होता है उसमें, ठीक है, तीन प्रकार के प्रश्न आते हैं जहां पर परीक्षाएं लिखित होने वाली हैं, ठीक है, अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय। तो हम सबसे पहले बढ़ते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्नों की ओर। इसमें देखते हैं कौन सी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। पहला प्रश्न है कि मठ या विहार किसे कहते हैं। दोस्तों जो ये प्रश्न है, ये प्रश्न आपकी परीक्षा जो है होगी जब भी, ठीक है, उसमें इस प्रश्न के जो पूछे जाने के जो चांस हैं वो मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में ज़्यादा चांस है आने के। ये प्रश्न आपकी परीक्षा में 80% चांस है आने के, ठीक है। ये हाई लेवल का तो नहीं है, मीडियम लेवल का है, पूछा भी जा सकता है, नहीं भी आ सकता है, लेकिन आप इसका आंसर ज़रूर पढ़िएगा। 80% चांस है इस प्रश्न के आने के आपकी परीक्षा में। ओके, आंसर पढ़ लीजिएगा। आप सभी कहते हैं कि सर इंपॉर्टेंट प्रश्न बताइए, इंपॉर्टेंट बताइए, तो मैं आप लोगों के हिसाब से ही वीडियो बना रहा हूँ, आप लोग समझिए। अगला प्रश्न है कि वैदिक काल में गुरु शिष्य के संबंध पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। वैदिक काल जो था, ठीक है, उसमें गुरु मास्टर जी जिसको आप बोलते हैं, तब भी बो-, हालांकि बोलते थे या नहीं मुझे नहीं ध्यान है, अब तो पहले तो गुरु ही बोलते थे, अब तो मास्टर जी, शिष्य यानी कि आप सभी छात्र स्टूडेंट, ठीक है, आज के हिसाब से तो गुरु और शिष्य के बीच, ठीक है, जो सं-, संबंध है, उनके बीच जो लगाव है ए-, एक दूसरे के प्रति, उसके बारे में आप लोगों को लिखना है, लेकिन आज के हिसाब से नहीं, वैदिक काल के हिसाब से लिखना है। तो ये प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए 95% चांस है इस प्रश्न के आने के, इसलिए इसका आंसर आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। दोस्तों मैं आपको आंसर भी बता सकता था, लेकिन आंसर बताने में ज़्यादा टाइम लगेगा। आप लोग क्वेश्चन मैं बता दे रहा हूँ, आंसर आप लोग ढूंढ के अपने सीरीज से क्वेश्चन बैंक से पढ़ लीजिएगा। और अगर आप लोग कहेंगे तो हम क्वेश्चन आंसर वाली भी वीडियो आप तक प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। पहले ये वीडियो ध्यान से समझेंगे, ये आप लोग समझ गए, हाई लेवल का प्रश्न याद रखिएगा।
अगला प्रश्न है कि बौद्धकालीन शिक्षा के उद्देश्य के बारे में लिखिए। तो जो बौद्धकालीन थी उसमें शिक्षा के क्या मुख्य उद्देश्य थे? जैसे कि आज प्रेजेंट टाइम में जो आप सभी देख रहे हैं, जो कलयुग चल रहा है, ठीक है, आप सभी को मालूम है, इसमें जो शिक्षा के उद्देश्य क्या है वो आप लोगों को प्रेजेंट टाइम में है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। जैसे कि शिक्षा का उद्देश्य ये है कि अगर आप शिक्षित रहेंगे तो समाज में आप लोग समाज के बारे में समझेंगे, समाज को जानेंगे और अच्छे आप लोग आ, किसी को शिक्षा देंगे। अगर आप शिक्षित खुद खुद रहेंगे, ठीक है, नौकरी प्राप्त करना, अच्छे मुकाम हासिल करना, वो चाहे राजनीतिक फील्ड में हो, चाहे वो जिस भी फील्ड में हो, चाहे आपका ये आपका आर ये आपका सैनिक वाला फील्ड हो गया, ठीक है, चाहे वो रेलवे की हो गई, ठीक है। तो शिक्षा का मुख्य उद्देश्य ये है कि अगर आप लोग शिक्षित रहेंगे तो जैसे कि आप सभी को मालूम है कि समाजशास्त्र का यहाँ पर हम टॉपिक छेड़ना चाहेंगे, क्योंकि समाजशास्त्र में आप सभी को मालूम है कि समाजशास्त्र में होता ये है कि अगर शिक्षित नहीं रखा जाएगा लोगों को तो जैसे कि आप सभी को मालूम है ना कि जो लड़कियाँ हैं, ठीक है, लेडीज़ जो लड़कियाँ हैं, उनकी जो शादी होती है उसमें क्या समस्याएँ आती हैं आप सभी को मालूम है, शिक्षित ना होने की वजह से, शिक्षित ना होने की वजह से उनको अच्छा वर नहीं मिल पाता है, ठीक है। और बहुत सारी समस्याएँ आती है, अगर किसी भी तरीके से शादी हो जाती है तो उसमें होता ये है कि उसको बहुत सारे ताने सुनने को भी मिलते हैं कि आप शिक्षित नहीं, आपको कुछ आता जाता नहीं है और आप कैसे हैं, तो वो सारी चीज़ें होती हैं। और ये भी होता है आप सभी को कलयुग में ये भी हो चुका हो रहा है कि मनचाही, आप सभी को मालूम है कि क्या मिलता है, मनचाहा जो है उधर से दहेज प्रथा जो है ना, दहेज वो मांगा जाता है, ठीक है, मनचाहा अगर लड़की शिक्षित नहीं तो। ये सारी बहुत सारी चीज़ें जो हैं ये कहीं ना कहीं बहुत ही इस देश को जो है वो कमज़ोर बना रही है। लेकिन ये जो सिस्टम है वो शायद ख़त्म होने वाला नहीं है, लेकिन फ़िलहाल टॉपिक मैंने छेड़ दिया तो मैंने सोचा आपको बता दे रहे। तो शिक्षित होना बहुत ही ज़रूरी है आज के युग में, ठीक है। तो वही इसी तरह बताना है कि बौद्धकालीन में शिक्षा के उद्देश्य के बारे में क्या-क्या उद्देश्य थे वो आपको लिखना है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि शिक्षा के सार्वभौमिक, ठीक है, भौमिकरण से क्या आशय है? शिक्षा के सार्वभौमिकरण से ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन कभी कदार आ जाता है तो इसको हम 80% चाहेंगे, 80% चांस है इस परीक्षा में आने के, ठीक है। और जो आपको मैंने 3 नंबर बताया था ये आपकी परीक्षा के लिए 96% चांस इस प्रश्न के आने के, ठीक है। इसका आंसर जरूर पढ़ लीजिएगा, बौद्धकालीन, ठीक है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय साक्षरता मिशन क्या है? आप सभी को मालूम होना चाहिए राष्ट्रीय साक्षरता मिशन, ठीक है। ये बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है, आपकी परीक्षा में 100% आएगा, इसकी मैं 100% गारंटी ले रहा हूँ। ये प्रश्न आपके अति में आए या लघु में आए या विस्तृत में आएगा, आएगा ज़रूर, इसलिए इसको 100% हम कहेंगे, 100% पूछा जाएगा। इस क्वेश्चन का आंसर आपको अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपके कम से कम 7-8 नंबर कहीं नहीं जाने वाले हैं।
अगला प्रश्न है कि त्रिभाषा सूत्र पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, इसे आप लोग इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड क्या है, ये भी इंपॉर्टेंट है। ये प्रश्न आपकी परीक्षा के 85% चांस आने के। ये अगर प्रश्न आएगा तो आपके अति लघु उत्तरीय में ही आएगा, लघु उत्तरीय या विस्तृत उत्तरीय में नहीं आएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सर्व शिक्षा अभियान पर प्रकाश डालिए। आप सभी पुस्तक देखते हैं सरकारी स्कूल वाली, उसमें क्या लिखा रहता है? सर्व शिक्षा अभियान, सब पढ़ें सब बढ़ें। तो सर्व शिक्षा अभियान जो चल रहा है, अभियान सिर्फ शिक्षा का अभियान मान लीजिए, सर्व शिक्षा यानी कि सभी को शिक्षा शिक्षित होना है, ठीक है। जो अभियान चलाया जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से, इसका मतलब यही है कि सर्व शिक्षा यानी कि सब शिक्षित हों, ठीक है। इसलिए इसका अभियान का नाम ही सर्व शिक्षा मिशन रख, ठीक है, अभियान रखा गया है, ठीक है, सब शिक्षित हों भारत में। तो ये मुहिम चलाई जा रही है, तो ये गरीब से गरीब परिवार के भी बच्चे इसमें पढ़ाई कर सकते हैं, क्योंकि ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी कि सरकारी है, तो इसलिए ये अभियान ज़रूरी है कि कोई अशिक्षित ना रह जाए, ठीक है। अशिक्षित होने के बहुत सारे रीज़न भी होते हैं और इसके दुष्परिणाम भी बहुत सारे हैं। जो बच्चे बाद पहले नहीं पढ़ते हैं उनको कहीं ना कहीं बहुत सारे प्रॉब्लम का सामना पड़ना करना पड़ता है बाद में, वो चाहे नौकरी के बेस से हो या फिर उनको किसी बिजनेस को लेकर हो या फिर किसी अदर वे को लेकर हो, ठीक है। तो उनको बहुत सारी समस्याएँ का सामना करना पड़ता है अगर वो शिक्षित नहीं है तो। तो इसलिए शिक्षा ज़रूरी है। तो ये प्रश्न आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही हाई लेवल का है, शिक्षा का क्वेश्चन है शिक्षा शास्त्र का। तो सिंपल सी बात है, ये प्रश्न आपकी परीक्षा में आने के हाई चांस हैं हंड्रेड परसेंट। तो हम आपको बताएंगे, इसका आंसर पढ़ लीजिएगा। अगर ये प्रश्न ना भी आया तो इससे जुड़ा अगर कोई क्वेश्चन शिक्षा पे जुड़ा आ रहा है तो उसमें आप भर भर के लिख डालिएगा, क्योंकि आपको शिक्षा पे जुड़ा इसमें क्वेश्चन में आंसर जो पूछा जाएगा शिक्षा शास्त्र में, शिक्षा के बारे में ही लिखना आप लोगों को। भले ही मैं आपको एक पर्सनली आपको मैं सलाह देना चाहूँगा, बहुत सारे छात्र हमारे हैं जो अभी तक तैयारी नहीं किए हैं, अब तैयारी करने में जुटे हैं, तो उनके लिए एक ही ऑप्शन है कि आप सभी जो पढ़ के जाएंगे दो चार दिन में, वो तो आप परीक्षा में जा जब पहुंचेंगे वहाँ पर देने तो भूल जाएंगे। तो आपको क्या करना है, शिक्षा से जुड़े जो मेन मेन चीज़ें हैं वो अच्छे से पढ़ लेना है और आगे क्वेश्चन जो आएगा उसको बना बना के उसका आंसर लिख डालेंगे। अगर क्वेश्चन दस नंबर का है तो पाँच नंबर तो एग्जामिनर दे ही देगा, ठीक है। तो ये आप लोग के लिए प्लस पॉइंट है जो कि मुझे लगा आप तक बताना चाहिए। और हालांकि बहुत सारे छात्र हमारे जो रेगुलर क्लासेस कर रहे हैं, पहले से पढ़ाई कर रहे हैं, तो उनको हमें कुछ कहने की आवश्यकता नहीं, वो खुद ही टॉप कर जाएंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम अगला प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। ये प्रश्न हंड्रेड परसेंट मैंने बता दिया आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। लिखा है कि विश्वविद्यालय, ठीक है, स्वायत्तता, ठीक है, स्वायत्तता से आप क्या समझते हैं? तो विश्वविद्यालय से जुड़ा क्वेश्चन है। तो विश्वविद्यालय आप लोग समझ रहे हो हैं कि विद्यालय अलग चीज़ होती है, कॉलेज अलग होता है। विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी, ठीक है, यूनिवर्सिटी जो बहुत सारे कॉलेजों को मैनेज करती है, अभी बहुत सारे कॉलेज के समृद्ध होते हैं, ठीक है। एक यूनिवर्सिटी में बहुत सारे कॉलेज होते हैं जो उससे समृद्ध होते हैं यूनिवर्सिटी से, तो उनको मैनेज करता है और वहीं से सारी चीज़ें होती हैं छात्रों की। तो इसलिए उसके बारे में आप लोगों को थोड़ा लिखना है, ये भी इम्पोर्टेंट है विश्वविद्यालय से जुड़ा। तो आप लोग थोड़ा पढ़ लीजिएगा इसका आंसर ढूंढ के अपने क्वेश्चन बैंक से या फिर सीरीज से इंटरनेट पे। नहीं भी पढ़ेंगे तब भी आप लोग बना बना के लिख लेंगे यूनिवर्सिटी के बारे में और विश्वविद्यालय के बारे में आपको आ, मुझे बताने की आवश्यकता नहीं, आप लोग यूनिवर्सिटी के छात्र खुद ही हैं तो आप लोग लिख भी लेंगे। अगला प्रश्न है कि बेसिक शिक्षा के मूलभूत सिद्धांत क्या हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। बेसिक शिक्षा, उच्च शिक्षा, माध्यम शिक्षा, ये सारी जो शिक्षा, तो बेसिक शिक्षा का मतलब ये हुआ, बेसिक मान लीजिए एग्जाम्पल के पाँचवीं क्लास तक या फिर आठवीं क्लास में लीजिए, बेसिक शिक्षा में होता ये है कि कम से कम छात्र को, ठीक है, ए बी सी डी या फिर जो का से लेकर, ठीक है, ज्ञा तक होता है या फिर आ से लेकर ज्ञा तक, ठीक है, वो आनी चाहिए। और अपने पेरेंट्स का नाम लिखना, ठीक है, और घर के पूरे फैमिली रिलेशन, आसपास पड़ोसों का कम से कम नाम ही तो लिख ही ले हिंदी में, ठीक है, और हिंदी तो पढ़ ही ले, इंग्लिश ना पढ़ पाए। तो बेसिक शिक्षा कहीं ना कहीं उसी को हमारे हिसाब से एग्जाम्पल के थ्रू हम बता रहे हैं। तो इस प्रकार आप लोग को समझिए और इस प्रकार आप लोग लिख भी सकते हैं। अगर इसका आंसर आप प्रोफेशनली वे में लिखना चाह रहे हैं ढंग से, तो इसका आंसर आप लोग गूगल पे अपने सीरीज में क्वेश्चन बैंक में पढ़ लीजिएगा, अच्छे से उसमें समझाया गया है, एक्सप्लेन किया गया है, तो आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो फिलहाल हमारी वीडियो आएगी आंसर वाली भी, लेकिन उसमें थोड़ा टाइम है, आप लोग तब तक ये क्वेश्चन का आंसर ढूंढ ढूंढ के पढ़िए। अगला प्रश्न अब यहाँ पर आ जाएंगे लघु उत्तरीय, ठीक है। लघु उत्तरीय प्रश्नों का आंसर आपको 200 शब्दों में देने होते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए आप लोगों को 8 या 10 या 5 नंबर दिए जाते हैं। अलग-अलग यूनिवर्सिटी के रूल्स अलग-अलग हो सकते हैं। तो हम बढ़ेंगे लघु उत्तरीय प्रश्नों की ओर। इसमें पहला प्रश्न है कि प्राथमिक शिक्षा की समस्याओं का वर्णन कीजिए, ठीक है। प्राइमरी, ठीक है, प्राथमिक शिक्षा की जो समस्या है, क्या-क्या समस्याएं हैं, वो आप लोगों को उसका वर्णन करना है। तो जो प्राथमिक प्राइमरी शिक्षा का जो समस्या यह है कि छात्रों को एग्जाम्पल के थ्रू बता दिए, सरकारी स्कूल हो गया आपका, गवर्नमेंट स्कूल जो कि पाँचवीं तक ही, ठीक है, प्राइमरी स्कूल, उसमें टीचरों की लापरवाही की वजह से कहीं नहीं कहीं छात्रों की जो है प्रेजेंटी वो पूरी नहीं हो पाती है, और साथ-साथ में जो उन्हें पढ़ाना चाहिए वो उनको समय रहते पढ़ाया नहीं जाता है, ठीक है। और उनको जो बताना चाहिए कि हाँ बच्चा अब भाई बेसिक पीछे का अगर प्राथमिक प्राइमरी का है तो, तो उसको वो चीज़ ना बता के हाई लेवल की चीज़ें बताना जिससे उसको समझ में ना आना, ठीक है, ओके। और छात्रों को मोटिवेट ना करना, छात्रों को उस वे में ना पढ़ाना जिस वे में वो समझना चाह रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी समस्याएं हैं जो कि प्राथमिक शिक्षा की हैं। और इसकी जो बेनिफिट की बात करें तो छात्रों के देखिए बहुत सारे स्कूल ऐसे भी देखे गए हैं भारत में उसमें बहुत अच्छे टीचर होते हैं। वो एक रूल्स बनाते हैं कि सुबह बच्चों कितना मोटिवेट करते हैं कि बच्चा आपको आगे फ्यूचर में कुछ करना है, आपको इतने टाइम जो शासन है वो टाइट करते हैं कि हाँ इतने समय से इतने बीच आपको आना है, इतने बजे आपकी ये क्लास चलेगी, इसमें ये पढ़ाया जाएगा, इसमें ये इसमें ये, और इतने बजे आपकी छुट्टी होगी, ठीक है। तो वो सारी, और ये भी बताता है कि प्रेजेंटी कंपलसरी होती है। प्रेजेंटी प्राथमिक शिक्षा की जो मुख्य समस्या है उसको कहीं ना कहीं हम बोलेंगे अब्सेंटी, अब्सेंटी अनुपस्थिति। अनुपस्थिति रहेंगे तो आपको क्या आएगा? नथिंग, कुछ नहीं आएगा। तो इसलिए प्रथम जो है वो होनी चाहिए, वो प्रेजेंटी होनी चाहिए, उपस्थिति। उपस्थिति के बाद दूसरी चीज़ें हैं, उनको शेड्यूल वाइज पढ़ाया जाए, उनको उस तरीके से पढ़ाया जाए जिसमें समझ रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें समस्याएँ हैं जो कि हैं, इन पे सुधार लाना चाहिए और इस पर काफ़ी प्रयास भी चल रहा है, काफ़ी पहले से बेहतर भी हुई हैं, शिक्षा में बदलाव भी आया है, आप लोग खुद ही देख रहे हैं। तो इस प्रकार कुछ इसका आंसर लिखना है। अगला प्रश्न है कि सैडलर आयोग पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखी। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, आप लोग पढ़ना चाहें तो पढ़ भी सकते हैं इसका आंसर, ठीक है, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, ये हंड्रेड परसेंट चांस है आपकी परीक्षा में आने के, ठीक है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी का वर्णन कीजिए। ये भी हाई लेवल का प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए हंड्रेड परसेंट। तो शिक्षा नीति, ठीक है, शिक्षा नीति, ठीक है, एजुकेशन न्यू पॉलिसी जो लागू, आप सभी को मालूम कि नई शिक्षा नीति इस बार लागू हुई, आप सभी को मालूम कि रिसेंटली में, ये आप सभी को मालूम ही है। लेकिन जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में लागू हुई थी उसका वर्णन करना है, ठीक है। और ये जो अभी आपको रिसेंटली में लागू हुई है इसके बारे में भी पढ़ लेना है। इनमें से दो में से एक प्रश्न आएगा ही आएगा, ठीक है, नई शिक्षा नीति से जुड़ा, क्योंकि शिक्षा से जुड़ा क्वेश्चन है तो इसमें कोई रियायत नहीं होगी। जो नया नए नियम लागू हुए हैं वो सारी चीज़ें इस बार आने ही वाली हैं परीक्षा में, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। हाई लेवल का प्रश्न है, हंड्रेड परसेंट चांस है प्रश्न के आने के। अगला प्रश्न है कि भारतीय शिक्षा को मैकाले की क्या then है। मैकाले एक आप लोग कह सकते हैं कि समाजशास्त्री, राजनीतिज्ञ या फिर ठीक है, वैज्ञानिक है, आप लोग ऐसा समझ लीजिए, ठीक है, विद्वान है, ठीक है। तो इनके अनुसार भारतीय शिक्षा को मैकाले के क्या योगदान था, ठीक है, यानी कि जो इंडियन की जो एजुकेशन है उसमें मैकाले का क्या योगदान रहा है, इन्होंने क्या दिया है, उसके बारे में आप लोगों को एक प्रकार से टिप्पणी लिखनी है या फिर योगदान क्या है या इनकी क्या देन है वो लिखना है आंसर में। बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है, आपकी परीक्षा के लिए पूछा ही पूछा जाएगा, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि वर्धा शिक्षा नीति की व्याख्या कीजिए। अब वर्धा शिक्षा नीति क्या होती है, तो इसका आंसर आप लोगों को पढ़ लेना, आपके सीरीज क्वेश्चन बैंक में मिल जाएगा इंटरनेट पे। ये भी आपकी परीक्षा के लिए नाइन्टी परसेंट चांस है आने के लिए, इसका इसलिए आंसर पढ़ लीजिएगा एक बार, ठीक है। तो जैसा का जैसा आप सभी की प्रश्न पत्र आएगा वैसे ही मैंने तैयार किया है।
पाँच से अच्छे क्वेश्चन लघु उत्तरीय में आते हैं और दस वर्ष क्वेश्चन करीब अति लघु उत्तरीय में आते हैं। तो पूरा का पूरा मैंने वैसे तैयार किया, अति लघु उत्तरीय में दस क्वेश्चन रखे हैं और लघु उत्तरीय में हमने दो, चार, पाँच क्वेश्चन रखे हैं, ठीक है। पाँच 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 से सिर्फ आप लोगों को चार ही करने होते हैं या फिर छः रहते हैं तो छः में से आपको चार ही करने होते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को जिसके बारे में अच्छे से जानकारी होगी उसका आंसर दे दीजिएगा, ठीक है। ओके, समझ में आ गया। अब हम बढ़ेंगे यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर देखिए सात क्वेश्चन है, देखिए मैंने देखा नहीं, मैंने टाइप किया था लेकिन ध्यान नहीं दिया। यहाँ पर दो क्वेश्चन हो रहे हैं, सात है, सात में आप लोगों को शायद पाँच या चार ही करने होते हैं, ठीक है। अलग अलग यूनिवर्सिटी में अलग अलग रूल्स है, हम क्या बता दें कि चार ही आएंगे, आपके हो सकता है पाँच आ जाएँ, तो यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है, अलग अलग नियम होते हैं। अगला प्रश्न है कि आधुनिक शिक्षा में मध्यकालीन शिक्षा की उपदेयता को, ठीक है, सिद्ध कीजिए। तो जो आधुनिक शिक्षा है, ठीक है, और मध्यकालीन शिक्षा के बारे में आप लोगों को लिखना है, ठीक है, उसमें क्या, ठीक है, उपदेयता है उसके बारे में लिखना है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी है, कहीं ना कहीं आपकी परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ लीजिएगा इसके आंसर। अगला है कि वैदिक कालीन शिक्षा का आधुनिक शिक्षा में क्या योगदान है। जो वैदिक कालीन शिक्षा है उसका आधुनिक शिक्षा में क्या इम्पैक्ट पड़ा, क्या प्रभाव पड़ा है और क्या योगदान मिला है, ठीक है, योगदान है वो आपको लिखना है डिस्क्राइब करके। ये भी हाई लेवल का प्रश्न है, ठीक है। तो इन सात प्रश्नों में से आपकी परीक्षा में कम से कम दो तीन प्रश्न तो आएंगे ही आएंगे। अगर आप यही सात प्रश्न अच्छे से अपने तैयार कर लेंगे तो आपके आ, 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 कम से कम पंद्रह नंबर तो कहीं नहीं जाने वाले। सात प्रश्नों में आपको पंद्रह नंबर मिल ही जाएंगे अगर सात प्रश्न का आंसर अच्छे से तैयार करेंगे, ठीक है, इसी वीडियो में। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब हम बढ़ेंगे दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों की ओर। इनका जो आंसर है आप लोगों को पाँच सौ शब्दों में देना होता है, ठीक है, और प्रत्येक क्वेश्चन के आप लोगों को लिए दस से पंद्रह नंबर निर्धारित होते हैं और दो ही प्रश्नों के उत्तर देने रहते हैं दीर्घ उत्तरीय में, ठीक है। तो आप लोग कहीं ना कहीं एक प्रश्न का उत्तर तो ये दे ही देंगे, दस पंद्रह नंबर मिल जाएंगे, एक छोड़ ही देंगे तब भी आप लोग पास और अच्छे डिवीज़न यानी फर्स्ट डिवीज़न के लायक हो जाएंगे अगर आप लोग एक ही प्रश्न का आंसर दे देंगे अच्छे से तो, ठीक है। तो इसमें अगला प्रश्न है, पहला प्रश्न है कि नई शिक्षा नीति 2020 के मुख्य घटकों के संक्षिप्त की विवेचना कीजिए। आप सभी को मालूम है कि जो इंडियन एजुकेशन न्यू पॉलिसी है वो 2020 में लागू हुई है और इससे पहले जो आप सभी को मैंने बताया था नाइनटी एट्टी सिक्स से भी जुड़ा आ सकता है, उसमें भी लागू हुई थी, तो उससे भी जुड़ा क्वेश्चन आ सकता है या फिर ट्वेंटी ट्वेंटी से जुड़ा क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो नई शिक्षा नीति जो पॉलिसी है वो 2020 में लागू हुई, इसके जो मुख्य घटक हैं उसके बारे में लिखना मैंने आपको भी ऊपर बताया ही था कि प्रश्न आएगा ज़रूर, चाहे ये आए चाहे नई पॉलिसी से जुड़ा है जो अभी रिसेंटली में लागू हुआ है, तो ध्यान रखेंगे, इसमें से एक प्रश्न जरूर फंसेगा आपकी परीक्षा में गारंटी के साथ। अगला प्रश्न है कि भारत में विश्वविद्यालय शिक्षा की प्रमुख समस्याएं क्या हैं। तो इसकी समस्याएं तो आप लोग समझ ही सकते हैं कि क्या क्या हैं भारत में विश्वविद्यालय शिक्षा की प्रमुख समस्याएं, ठीक है। प्रमुख समस्या इसमें यह भी है इसमें भी मैं वही कहूँगा, प्रेजेंटी बहुत ही ज़रूरी है। अनुपस्थिति और कुछ चंद पैसों के लिए कॉलेज और यूनिवर्सिटी वाले छात्रों को, देखिए उनकी प्रेजेंटी तो कंपलसरी कर दी जाती है गवर्नमेंट की तरफ से, लेकिन वो चंद पैसों के लिए छात्रों की प्रेजेंटी लगा देते हैं, ठीक है, बिना उनके आए हुए कॉलेज में। या फिर जो रेगुलर हैं उनको तो डेली आना चाहिए, जो ओपन से हैं उनके लिए तो कोई बात ही नहीं। तो ये मुख्य समस्या, और उसके बाद समस्याएँ बहुत सारी बढ़ती हैं। आप सभी को मालूम है कि जिस लेवल के टीचर चाहिए उस लेवल के टीचर नहीं मिल पाते हैं विश्वविद्यालय और कॉलेज में, ठीक है। और कहीं ना कहीं उनकी जो पढ़ाने का जो तरीका होता है वो कहीं ना कहीं छात्रों से अलग भी हो जाता है, तो ये भी प्रमुख समस्या है, ठीक है, ठीक है। और ये मुख्य समस्या ये भी है कि आने के बाद जो उनका शेड्यूल होता है उस हिसाब से टीचिंग जो उनका होता है वो न छात्रों को न पढ़ाना, ठीक है। छात्रों को जो समय रहते हैं जिस भी सब्जेक्ट का पीरियड है उसे वो नहीं पढ़ाते हैं, ठीक है, और छुट्टी पे रहते हैं मान लीजिए कभी कभार, ठीक है, तो उससे कंटिन्यू नहीं हो पाता, जिससे कहीं ना कहीं शिक्षा पे बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो शिक्षा के लिए ज़रूरी ये है कि कंटिन्यूअस, ठीक है, जब जब तक शिक्षा चल रही है उसको कंटिन्यू रखे जाएगी तभी उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट हो पाएगा। अगर उसमें बीच में गैपिंग होगी तो समस्या खड़ी हो जाएगी। तो इसके बारे में और अच्छे से आप लोग क्वेश्चन बैंक इंटरनेट पढ़ लीजिएगा, मैं और एक्सप्लेन करूँगा तो वीडियो ज़्यादा लंबी होगी, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि प्राचीन भारतीय शिक्षा के क्या उद्देश्य थे, ठीक है, वह हमारे देश की वर्तमान शिक्षा के लिए कहाँ तक उपयोगी सिद्ध हो सकते हैं। प्राचीन यानी पहले की शिक्षा, ठीक है, उसके क्या उद्देश्य थे, किस वजह से शिक्षा दी जाती थी लोगों को, ठीक है, और वर्तमान में, ठीक है, वर्तमान की जो शिक्षा है इसके लिए प्राचीन की जो शिक्षा है, पहले की शिक्षा, वो किस प्रकार से उपयोगी है, उसको सिद्ध कैसे होती, ठीक है, उपयोगी सिद्ध हो सकती है, उसके बारे में आप लोगों को लिखना है। बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है, हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा आपकी परीक्षा में। ये आपके पूरे के पूरे यहीं पर दस से बारह नंबर क्लियर होते हैं। हंड्रेड परसेंट प्राचीन भारत, ठीक है, भारतीय प्राचीन शिक्षा और वर्तमान शिक्षा पे जुड़ा क्वेश्चन आएगा ही आएगा, चाहे यही आए चाहे इससे जुड़ा दूसरा क्वेश्चन बने, लेकिन आएगा आएगा। प्रश्न आपको ये जरूर देखने को मिलेगा। बस मैं इतना कहना चाहूँगा, अगर आप पढ़ लेंगे तो दस नंबर आपके क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि माध्यमिक शिक्षा की प्रमुख समस्याएं, ठीक है, माध्यमिक शिक्षा ध्यान दीजिएगा क्या है, इन समस्याओं के समाधान के उपाय भी बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्राइमरी अभी प्राथमिक आया था, अब यहाँ पर माध्यमिक शिक्षा की समस्याएं पूछी जानी रही, पूछी जा रही हैं और इन समस्याओं का क्या समाधान हो सकता है, कैसे बेहतर हो सकता है, उसके बारे में लिखना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हाई लेवल का है, आपकी परीक्षा में ज़रूर देखने को मिलेगा। जो आपको ये दीर्घ उत्तरीय के चार प्रश्न देखने को मिल रहे हैं, इसमें से आपको मैं हंड्रेड परसेंट बोल रहा हूँ, एक प्रश्न तो आएगा ही आएगा, वरना दो तो प्रश्न आपको इनमें से देखने को मिलेंगे। अगर एक ही भी, अगर चार तैयार कर लेंगे, अगर एक ही प्रश्न आ गया तो आपके दस से पंद्रह नंबर कहीं नहीं जाने वाले हैं इसी चार क्वेश्चनों में से हंड्रेड परसेंट। तो कुल मिला के अगर आप इस वीडियो के सारे क्वेश्चन जो मॉडल पेपर है अगर अच्छे से पढ़ के जाते हैं तो कम से कम आपके 25 से 30 नंबर तो 100 परसेंट क्लियर हो जाएंगे। और मैंने इस हिसाब से बनाया कि कम से कम 50 से 60, 50 से 55 नंबर तो क्लियर हो जाए, लेकिन कम से कम 25 से 30 नंबर तो क्लियर ही हो जाएंगे अगर अच्छे सारे क्वेश्चन पढ़े रहेंगे। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइक करिएगा, सारे क्वेश्चन का आंसर जरूर पढ़िएगा। अगर आप इसी तरह और भी सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर और मॉडल पेपर चाहते हैं तो कमेंट में जरूर बताइए, हम आप तक वो प्रोवाइड करेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।